Hello students, o2ias academy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम ज्योति कौशल है और हमने पिछले एक साल के current affairs को कवर करना शुरू किया था HCS Prelims के लिए, जो कि ऑलमोस्ट कवर हो चुके हैं। तो ओवरऑल इस सीरीज़ के अंदर आज आपका डे नंबर 39 है और आज हम जो शुरू करने वाले हैं that is May 2022 and June 2022 के current affairs. इससे पिछले जो एक साल के current affairs हैं, जो कि जून 2021 से लेके अप्रैल 2022 तक के current affairs, वो हमने कवर कर लिए हैं, जिसके अंदर हमने बहुत सारे सब्जेक्ट्स को कवर किया था। इवन यहाँ पे जो हरियाणा स्टेट की जो current affairs हैं उसको भी कवर किया था। जिसने नहीं देखा है वो जाकर देख सकते हैं। तो शुरू करने से पहले अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारी o2ias academy की ऐप को जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे आपको HCS Prelims के नाम से एक कोर्स मिलेगा, जिसके कंटेंट सेक्शन में स्टडी रिसोर्सेज के अंदर आपको सारी की सारी पीडीएफ्स मिल जाएंगी। इसके अलावा जो भी बच्चे आने वाले एग्जाम की प्रेपरेशन करना चाहते हैं तो उनके लिए हमने HCS का फाउंडेशन कोर्स को भी लॉन्च किया है, जिसके अंदर अगेन हमने बहुत सारे सब्जेक्ट्स को कवर किया है, स्टैटिक सब्जेक्ट्स को कवर किया है। इसके अलावा आपको स्टेट स्पेसिफिक जीके भी मिल जाएगा, टेस्ट सीरीज भी मिल जाएंगी, तो आप जाकर इसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं अपनी आज की सबसे पहली न्यूज़ से। आज हम जो देखने वाले हैं वो है मई और जून के 2022 के current affairs. तो शुरू करते हैं सबसे पहले Art and Culture से। तो इसकी सबसे पहली न्यूज़ के बारे में बात करते हैं कि जो बासव जयंती है वो थर्ड मई को मनाई गई थी। अब अगर मैं बासव जयंती के बारे में यहाँ पर बात करूं तो वो किसकी याद में मनाई जाती है, तो जो बासवेश्वर हैं, जो कि एक बहुत ही बड़े फिलोसोफर थे, कर्नाटका वाले रीजन में इनका बेसिकली बर्थ हुआ था वहीं पे ही, और ये दो चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा माने जाते हैं। एक है कि इन्होंने लिंगायत सेक्ट को फाउंड आउट किया था और दूसरा है कि इन्होंने अनुभाव मंटप का कंसेप्ट दिया था। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं लिंगायत सेक्ट के बारे में। ये एक ऐसा सेक्ट है जो कि बासवेश्वर जी ने शुरू किया था। इसके अंदर जो भी लोग हैं वो शिवजी की एक फॉर्म को, that is शिवलिंग को बहुत ज़्यादा मानते हैं। इसके अलावा वो अपने गले में एक अलग से ही शिवलिंग को भी पहनते हैं। दूसरा कंसेप्ट है इनका अनुभाव मंटप का। अनुभाव मंटप का मतलब ये है कि ये एक ऐसी टाइप ऑफ पार्लियामेंट है जिसके अंदर लोग आकर अलग अलग चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे और वो सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो हमारी सोसाइटी से रिलेटेड हैं। फॉर एग्जाम्पल अलग अलग रिलीजियस इश्यूज़ हो गए, सोशल इश्यूज़ हो गए, कल्चरल इश्यूज़ हो गए, उन सारी चीज़ों के बारे में इस पार्लियामेंट के अंदर, जिसको हम अनुभाव मंटप के नाम से भी जानते हैं, तो इसके अंदर आकर डिस्कस करेंगे। तो ये कंसेप्ट जो है बासवेश्वर जी ने शुरू किया था, जो कि ट्वेल्थ सेंचुरी के अराउंड कर्नाटका वाले रीजन में आपको देखने को मिले थे। नेक्स्ट हम बात करते हैं राखीगढ़ी साइट के बारे में, जिसकी again archaeological survey of India जो है वो एक्सकेवेशंस करता रहता है और यहाँ पे अलग अलग नई नई चीज़ें जो हैं वो देखने को मिलती हैं। अगर मैं यहाँ पे राखीगढ़ी के बारे में बात करूँ तो हरियाणा के हिसार वाले रीजन में ये साइट लाई करती है, जो कि हड़प्पन साइट है। अब हड़प्पन साइट का मतलब ये है कि जो भी इंडस वैली सिविलाइजेशन थी तो उसके अंदर जो सबसे पहला टाउन जो यहाँ पर डिस्कवर हुआ था that is Harappa, जो आज के पाकिस्तान में लाई करता है। तो इस वजह से इस सिविलाइजेशन का नाम हड़प्पन सिविलाइजेशन भी रख दिया गया है।
इस इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर अलग अलग साइट्स जो हैं वो देखने को मिली। अगेन एक साइट थी राखीगढ़ी जो कि हरियाणा के हिसार वाले रीजन में देखने को मिली और रिसेंटली इसकी जो एक्सकेवेशन हुई है तो, तो यहाँ पर राखीगढ़ी साइट के अंदर ये देखने को मिला कि यहाँ पर एक ज्वेलरी फैक्ट्री भी होती थी और यहाँ पे जितनी भी एक्सकेवेशन हुई है उसके रिगार्डिंग आपको थोड़ी बहुत चीज़ें पता होनी चाहिए। सबसे पहली बात आपको ये पता होनी चाहिए कि इंडिया के अंदर सबसे लार्जेस्ट इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो साइट है that is Rakhigarhi और उसके बाद गुजरात की धौलावीरा आती है। राखीगढ़ी साइट के बारे में बात करूं तो यहाँ पे pre Harappan phase, Harappan phase and post Harappan phase की जो एक्सकेवेशन है वो तीनों की तीनों यहाँ देखने को मिलेगी। किसने शुरू की थी इसकी एक्सकेवेशन? तो अमरेंद्र नाथ जी ने शुरू करी थी। इसके अलावा आपको राखीगढ़ी साइट के अंदर बहुत अच्छा ड्रेनेज पैटर्न जो है वो यहाँ पे देखने को मिला। इसके अलावा यहाँ पे अलग अलग ब्रिक्स ईंटें देखने को मिली जो कि कच्ची ईंटें भी थी और मड ब्रिक्स जिसको कहते हैं हम। इसके अलावा बर्न्ट ब्रिक्स भी देखने को मिली। अदर देन दिस यहाँ पे राखीगढ़ी साइट के अंदर अलग अलग स्केलेटन्स देखने को मिले जिसके डीएनए सैंपल्स को लिया जाता है और यहाँ से उन डीएनए सैंपल से पता लगाया जाता है कि बेसिकली ये कैसी कैसी जैसे डाइट फॉलो करते थे, तो उन सब चीज़ों के बारे में उस डीएनए सैंपल से पता लगाया जा सकता है। इवन यहाँ पे राखीगढ़ी साइट के बारे में ये भी पता लगाया कि उनके डीएनए सैंपल से ये पता लगाया गया कि इनका जो ओरिजिन है वो इंडिपेंडेंट है, ये कहीं से आकर बसे हुए लोग नहीं थे। यहाँ पे इनका जो ओरिजिन हुआ था वो यहाँ का खुद का ओरिजिन था, क्योंकि पहले ये थ्योरी मानी जाती थी ना कि यहाँ पे हड़प्पा के साइट के अंदर जो लोग आए हैं तो ये माना जाता था कि एशिया का जो सेंट्रल वाला रीजन है वहाँ से माइग्रेट कर कर यहाँ पर आए हैं। लेकिन इस डीएनए सैंपल से जो भी एक्सकेवेशन देखने को मिली है तो उसने इस थ्योरी को निगेट कर दिया है। दैट मीन्स ये थ्योरी जो है वो रिजेक्ट हो गई है। तो आपने राखीगढ़ी साइट के बारे में अच्छे से याद करके जाना है क्योंकि HCS exam के अंदर ऑफकोर्स हरियाणा के अंदर ये साइट लाई करती है, इस वजह से। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि तमिलनाडु के अंदर भी कार्बन डेटिंग हुई और यहाँ पे इस कार्बन डेटिंग के अंदर ये पता लगाया गया कि तमिलनाडु रीजन के अंदर भी जो आयरन है, दैट मीन्स जो लोहा है, तो वो बयालीस सौ साल पहले भी यहाँ पर यूज़ किया जाता था। इसके अलावा अगर मैं बात करूं कि तमिलनाडु के अंदर एक साइट लाई करती है जिसका नाम है मयिलादुमपराई, जो कि तमिलनाडु के कृष्णगिरी रीजन के अंदर लाई करती है। तो यहाँ पे भी अलग अलग एक्सकेवेशंस जो हैं वो चलती रहती हैं। इससे पहले ये माना जाता था कि तमिलनाडु के अंदर जो सोना है वो सिर्फ 1500 बीसी के टाइम पर ही देखने को मिला। आपको बीसी का कंसेप्ट आई होप पता होगा कि ये है आपका, इससे पीछे वाले जो साल होते हैं उसको हम बीसीई काउंट करते हैं, that means before Christ era count करते हैं, और इसके आगे वाले जो साल हैं उसको एनो डोमिनी काउंट करते हैं, या फिर हम इसको सीई के नाम से भी याद रखते हैं। तो दैट मीन्स यहाँ पे इस एक्सकेवेशन के अंदर ये पाया गया कि 1500 है जो, तो उस टाइम पे यहाँ पे तमिलनाडु के अंदर सोना देखने को मिलता था। लेकिन यहाँ पे जो अभी रिसेंट एक्सकेवेशन आई है उन्होंने ये बोल दिया है कि इसके अंदर 2000 बीसीई के टाइम पर भी जो तमिलनाडु है उसके अंदर सोना देखने को मिलता था। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं मार्तंड टेम्पल के बारे में। तो रिसेंटली जो जम्मू एंड कश्मीर के गवर्नर हैं उन्होंने यहाँ पे इस मार्तंड टेम्पल के अंदर अलग अलग रिचुअल्स को परफॉर्म किया है। तो अगर मैं इस मार्तंड टेम्पल के बारे में बात करूं जिसको पंडाऊ लायदन के नाम से भी जाना जाता है, ये एक हिंदू टेम्पल है जो कि एक गॉड को डेडिकेटेड है, दैट इज़ सूर्य देवता को डेडिकेटेड है। एट्थ सेंचुरी के टाइम पे इस मार्तंड टेम्पल को बनाया गया था और यहाँ पे कारकोटा डायनेस्टी के एक राजा हैं जिनका नाम है ललितादित्य मुक्तपीड, तो इन्होंने इस टेम्पल को बनाया था। इसके अलावा एक रूलर थे यहाँ पे जिनका नाम है सिकंदर शाह मीरी, तो इन्होंने अपने टाइम पे इस मार्तंड टेम्पल को डिस्ट्रॉय कर दिया था। और अभी ये जो मार्तंड टेम्पल है वो इसी सेम कंडीशन में है, दैट मीन्स डिस्ट्रॉयड है। तो यहाँ पे जब जम्मू एंड कश्मीर के गवर्नर ने अलग अलग रिचुअल्स परफॉर्म किए तो उस टाइम पे यहाँ पे बहुत सारे इश्यूज उठ के आए कि एक जो साइट जो भी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अंडर लाई करती है, अगर उसके अंदर पहले से ही कोई जैसे प्रेयर्स वगैरह नहीं हो रही हैं, जिस टाइम पे वो साइट एएसआई के अंडर आई थी उस टाइम पे अगर कोई भी प्रेयर्स नहीं हो रही हैं तो उसके अंदर जो प्रेयर्स वगैरह हैं वो कंटिन्यू नहीं होनी चाहिए। तो उस टाइम पे बहुत अलग अलग इश्यूज जो हैं इस मार्तंड टेम्पल के लिए उठ कर आए थे। नेक्स्ट हम बात करते हैं कान्हेरी केव के बारे में। तो यहाँ पे बुद्ध पूर्णिमा वाले दिन जो कि पाँच मई को मनाया गया था, तो उस दिन यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने अलग अलग चीज़ों को इनॉग्रेट किया कान्हेरी केव्स के अंदर। अगर मैं कान्हेरी केव्स के बारे में बात करूं तो यहाँ पे मुंबई वाले रीजन के अंदर एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है संजय गांधी नेशनल पार्क। तो इसके बिल्कुल मिडल के अंदर कान्हेरी केव्स जो हैं वो आपको देखने को मिलेगी। तो इन कान्हेरी केव के अंदर आपको बहुत सारी केव्स देखने को मिलेंगी जो कि सारी की सारी रॉक कट मॉन्यूमेंट्स हैं। एक तरह से रॉक से ही इन्होंने अलग अलग चीज़ों को बनाया हुआ है। तो अप्रॉक्सीमेटली एक, एक सौ दस डिफरेंट केव्स आपको देखने को मिलेंगी। इसके अलावा ये जो केव्स हैं है तो बहुत पुरानी, लेकिन यहाँ पे जो अलग अलग फॉरेन ट्रैवलर्स आए थे उन्होंने भी इन केव्स के बारे में मेंशन किया है। जैसे कि जो फाहीन है वो वो फोर्थ और फिफ्थ सेंचुरी के अराउंड यहाँ पर आए थे, तो इन्होंने अपनी बुक के अंदर कान्हेरी केव्स के बारे में भी मेंशन किया है। अगर मैं बात करूं कि यहाँ पे इनका नाम कान्हेरी केव्स क्यों है, तो एक तरह से कान्हा की गिरी माना जाता है और आपको पता ही है कि जो कान्हा है वो श्याम रंग है, तो इन द सेम वे जो केव्स हैं इनका ब्लैक कलर होता है, तो इस वजह से इनका नाम जो है वो कान्हेरी केव्स भी रख दिया गया है। इसके अलावा आपको इन कान्हेरी केव के अंदर बुद्धिज्म से रिलेटेड अलग अलग रॉक कट आर्किटेक्चर जो है वो देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि रिसेंटली क्वाड समिट हुई थी जो कि टोक्यो के अंदर हुई थी। हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी भी गए थे ऑफ कोर्स, क्योंकि क्वाड के अंदर चार यहाँ पे कंट्रीज आती हैं, that is India, US, Australia and Japan. तो यहाँ पे जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी हैं उन्होंने अलग अलग कंट्रीज़ के जो हेड हैं उनको अलग अलग पेंटिंग्स दी। जैसे कि सबसे पहले बात करूं कि यूएस प्रेसिडेंट को उन्होंने सांझी Art दी है जो कि कुछ ऐसी दिखती है।
सांझी Art के बारे में मैंने यहाँ पे Art and Culture के पुराने लेक्चर में भी कवर किया था कि ये एक ऐसी Art है जो कि ऐसा माना जाता है कि राधा जी कृष्ण जी के लिए करती थी वृंदावन के अंदर, और वृंदावन की दीवारों के ऊपर इस Art को परफॉर्म किया जाता था। इसके अलावा इस Art के अंदर होता क्या है कि पेपर के ऊपर या फिर स्टेंसिल के ऊपर अलग-अलग कटिंग्स करी जाती हैं और उस कटिंग को एक बैकग्राउंड के ऊपर रख दिया जाता है जिसके अंदर कलर्स भरे जाते हैं, जिससे कि वो जो कलर्स कटिंग के अंदर जो कलर्स भरे जाते हैं वो नीचे प्रिंट हो जाते हैं। तो इस टाइप की ये कुछ पेंटिंग है। नेक्स्ट हम पेंटिंग के बारे में बात करते हैं, that is Rogan painting. और ये जो पेंटिंग है वो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने जापानीज प्राइम मिनिस्टर को यहाँ पर गिफ्ट करी है। अगर मैं रोगन पेंटिंग के बारे में बात करूँ तो गुजरात के कच्छ डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये पेंटिंग बहुत ज़्यादा फेमस है और यहाँ पे इस पेंटिंग को परफॉर्म करने का एक बिल्कुल अलग सा तरीका है। इसके अंदर जैसे जो रोगन जो है बेसिकली इसका मतलब होता है कि जो भी ऑयल्स है, जैसे वेजिटेबल ऑयल वगैरह है, वहाँ से उस कलर को बनाया जाता है। तो यहाँ पे होता क्या है कि जो कैस्टर ऑयल है पहले उसको बहुत देर तक उबाला जाता है और उसके बाद जब बहुत ज़्यादा एक तरह से थिक हो जाता है तो उसके अंदर अलग अलग कलर्स को यहाँ पर मिक्स किया जाता है और एक you can say एक स्टिक के साथ फिर इस पेंटिंग को एक कपड़े के ऊपर परफॉर्म किया जाता है। तो इस तरह की कुछ ये पेंटिंग है जो कि रिसेंटली हमारे जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने जापानीज प्राइम मिनिस्टर को गिफ्ट करी है। आपने ये याद रखना है कि कौन से यहाँ पे हेड को कौन सी पेंटिंग दी गई है और वो जो पेंटिंग है वो कहाँ की फेमस है। तो जैसे कि ये गुजरात की फेमस है तो आपने इसके बारे में याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर को भी एक पेंटिंग दी है जो कि गोंड Art है। अगर मैं गोंड Art के बारे में बात करूं तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे इंडिया के अंदर जो लार्जेस्ट ट्राइब आपको देखने को मिलेगी that is Gond tribe, जो कि ज़्यादातर आपको मध्य प्रदेश वाले रीजन में देखने को मिलेगी। और ये जो गोंड ट्राइब है वो इस तरह की Art को परफॉर्म करते हैं। इस गोंड Art को यहाँ पे 1970 और 80 के अराउंड यहाँ पर शुरू किया गया था और यहाँ पे एक गोंड ट्राइब के पर्सन थे जिनका नाम है जनगढ़ श्याम। तो इन्होंने इस पेंटिंग को, इस Art को ड्रॉ करना शुरू किया था और इसके अंदर अलग अलग भगवानों को ये डेडिकेट करी जाती है और स्पेशली इसके अंदर ज़्यादातर नेचर से रिलेटेड चीज़ों को ड्रॉ किया जाता है, जैसे कि पेड़ हो गया, ज़्यादातर फ्लोरा एंड फौना को यहाँ पर ड्रॉ किया जाता है। तो इस पेंटिंग को भी हमारे जो प्राइम मिनिस्टर जी हैं उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर को इस पेंटिंग को गिफ्ट किया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक टाइप ऑफ मार्शल Art के बारे में जिसको अभी रिसेंटली रिवाइव करने की बात करी गई थी। तो यहाँ पे मणिपुर का एक मार्शल Art है जिसको हम थांगता के नाम से भी जानते हैं। इसके बारे में अगर बात करूं तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ह्यून लैंगलोंग के बारे में। ह्यून का मतलब यहाँ पर ये होता है वॉर और लैंगलोंग का मतलब होता है नॉलेज। That means एक वॉर के बारे में आपको सारी की सारी नॉलेज होनी चाहिए। अब इसके भी यहाँ पर दो कंपोनेंट्स हैं, एक कंपोनेंट है थांगता और दूसरा है सरित सरक। सरित सरक के अंदर कोई भी वेपन को यूज नहीं किया जाता, मतलब कि ये एक ऐसी फाइट है जिसके अंदर कोई भी वेपन को यूज नहीं किया जाता।
लेकिन अगर मैं थांगता के बारे में बात करूं तो थांग का मतलब होता है स्वॉर्ड और ता का मतलब होता है स्पीयर। दैट मीन्स तलवार और भाले को यूज़ किया जाता है। इसके अलावा इस मार्शल Art के अंदर और भी वेपन्स यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि शील्ड हो गया, एक्स हो गया। तो आपने याद रखना है कि जो थांगता मार्शल Art है वो मणिपुर वाले रीजन में बहुत ज़्यादा फेमस है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं श्री पद्मनाभा स्वामी टेम्पल के बारे में, जो कि केरला के तिरुवनंतपुरम के अंदर आपको देखने को मिलेगा। अब ये न्यूज़ में क्यों था, क्योंकि रिसेंटली किसी ने इसके ऊपर पिटीशन डाली थी कि आप इस टेम्पल के ऊपर जो भी ऑडिट करना चाहते हैं उसको बंद करवा दीजिए। तो यहाँ पे इस टेम्पल के रिगार्डिंग जो ट्रस्ट बना हुआ है उन्होंने पिटीशन डाली थी। तो अगर मैं इस टेम्पल के बारे में बात करूँ तो हमारे इंडिया का सबसे रिचेस्ट टेम्पल इसको माना जाता है और यहाँ पर ये देखने को मिला कि अलग से ही यहाँ पर खजाना मिला। अब इस खजाने से रिलेटेड यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आप इस खजाने की पिछले 25 साल की ऑडिट कीजिए। ऑडिट का मतलब होता है कि ये खजाना जो है वो कहाँ पर यूज़ किया गया, कौन-कौन से पर्पसेस के लिए उस ट्रेजरी को यूज़ किया गया। तो इन सब चीज़ों की एक ऑडिट रिपोर्ट होती है। तो इस ऑडिट को करवाने के लिए यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला। तो अब यहाँ पे जो ट्रस्ट था उन्होंने पिटीशन फाइल कर दी और उन्होंने बोला कि आप इस ऑडिट को बंद करवा दीजिए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस पिटीशन को रिजेक्ट कर दिया है। अगर मैं इस टेम्पल के बारे में बात करूँ तो एट्थ सेंचुरी के अंदर इस टेम्पल को बनाया गया था और अभी जैसा ये टेम्पल दिखता है ऐसा माना जाता है कि एटीन्थ सेंचुरी में इस तरह की, इस तरह का जो टेम्पल है उसको बनाया गया था और वहाँ का एक राजा था जिनका नाम है मार्तंड वर्मा, उन्होंने इस टेम्पल को बनाया था। इसके अलावा ऐसा भी माना जाता है कि पहले ये लकड़ी का बना हुआ टेम्पल था, लेकिन बाद में इसको ग्रेनाइट का बना दिया गया था। इसके अलावा ये जो टेम्पल है वो विष्णु जी को डेडिकेटेड है और यहाँ पर ये वैष्णविज्म सेक्ट के बहुत इंपॉर्टेंट टेम्पल्स के अंदर आता है। यहाँ पे जो विष्णु जी हैं वो अलग ही पोजीशन में आपको देखने को मिलेंगे, जो कि इनकी रिक्लाइनिंग पोजीशन है और इनको हम अनंत शयन पोस्चर के नाम से भी जानते हैं और एक सर्प के ऊपर ये लेटे हुए हैं। तो आपने इस टेम्पल के बारे में याद रखना है जो कि केरला वाले रीजन में आपको देखने को मिलेगा। तो Art and Culture के यहाँ पे दो मंथ्स के जो करंट अफेयर हैं, मई 2022 एंड जून 2022 के जो current affairs हैं वो कवर हो गए हैं। इन द सेम वे हम जल्दी से जल्दी जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उन, उनके रिगार्डिंग जो इन दो मंथ्स के current affairs हैं वो फटाफट से कवर कर लेंगे। Thank you so much and have a nice day.